समस्कार में पूजा वशेष्ट आप सभी का स्वागत करती हूँ हिंदू पंचांग के अनुसाद प्रतेक महा में अमावस्या आती है लेकिन फालगुन कृष्ण अमावस्या को बड़ी अमावस्या भी कहा जाता है क्योंकि ये महाशिवरात्री के बाद आती है ये मावस्या सुख सभाग्य और धन सम्पत्ति की प्राप्ती के लिए विशेश मानी जाती है इस दिन समस्त सुखों की प्राप्ती के लिए कुछ खास उपाय किये जाते है माना जाता है कि महाशिवरात्री के ठीक अगले दिन आने वाली ये मावस्या विशेश फल्दाई होती है इस बार 15 फरवरी को आ रहे इस मावस्या के दिन सूर ग्रहन का भी साया है हाला कि सूर ग्रहन भारत में नहीं होगा लेकिन इसका असर शुष्टी पर तो होगा ही तंत्र शासरों के अनुसार बड़ी अमावस्या के दिन किये गए उपाये तुरंत फल्दाई होते हैं तो आये जानते हैं कि वो क्या उपाये हैं जिने करके आप भी अपनी समस्याओं से मुक्ति पाक अरधनवान बन सकते हैं विश्णू या कृष्ण मंदिर में द्वजा लगाएं अमावस्या के दिन किसी भी विश्णू या कृष्ण मंदिर के गुम्बत पर पीले रंग की तरकोंड द्वजा लगाएं ये द्वजा जैसे जैसे हवा में लहराज दी जाएगी आपका भाग्य चमकता जाएगा जीवन के रुकाव अटे दूर होंगी कुए में दूर डाले अमावस्या के दिन शाम के समय किसी कुए के समीब जाएं और साथ में सवा पाव दूर लेकर जाएं एक-एक चमच कर कुए में दूर डाले इससे आपका बिगड़ा भाग्य बनने लगेगा धन की आवग भड़ेगी अमावस्या की शाम को शिव मंदिर में जाकर गाय के कच्चे दूर दही शहत से शिव जी का भी शेक करें और उन्हें काले तिल अर्पित करें दूर से बनी खीर से भी आप अभी शेक करवा सकते हैं ये भी एक चमत कारे को पाय है इस सिधन के मार्क से आ रही बाधा ऐसा मापत होती हैं आप अतुलनी ये संपत्तियों के मालिक बनेंगे अमावस्या के दिन शाम को पीपल के पेड़ के लिए चेर सरसों के तेल का दीपक लगाएं और अपने पित्रों को स्मरण करें इसके बाध पीपल की साथ परिख्रमाय लगाएं ऐसा करने से पित्र प्रसंद होंगे और फिर जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी शनी देव की पूजा अमावस्या शनी देव का दिन भी माना जाता है इसलिए इस दिन उनकी पूजा करना बेहत जरूरी है अमावस्या के लिए शनी मंदिर में नीले पुष्प अर्पित करें काले तेल, काले साबुत ओड़त, कड़वा तेल, काजल और काला कपड़ा अर्पित करें इसी मंदिर में बैट कर ओम शने, शनिश्चराय, नमहा मंत्र की एक माला जाब करें इससे आपके सारे संकत दूर हो जाएंगे शनी के साथ अन्य ग्रह भी अनुपूल हो जाएंगे उमीरे आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी से फायदा होगा फिलाल वीडियो में इतना ही और वीडियो उसको देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल